दोस्तों, इस समय मैं हूँ सीपी में और दिल्ली का दिल कहे जाने वाले सीपी में लगा हुआ है दिवाली मेला, जिसको आज मैं एक्सप्लोर करूँगा। चलिए मेरे साथ।
दिल्ली के कनॉट प्लेस में खड़क सिंह मार्ग पे ये दिवाली मेला लगा हुआ था, जहाँ पर मैं गया हुआ था। आप देख सकते हैं कि ये मेला कितना सुंदर है और यहाँ पर मेरा तो मन बहुत दिन से कर रहा था, लेकिन मैं लास्ट डे पहुँच पाया। लेकिन यहाँ की डेकोरेशन बहुत ही अच्छी थी। आप देख सकते हैं कि कितनी सुंदर सजावट हो रही है और यहाँ पर मैं क्या, बहुत सारे लोग लास्ट डे आकर भी इंजॉय कर रहे थे, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि लास्ट डे पे कुछ भी नहीं बचेगा, बट ऐसा नहीं था। यहाँ पर बिल्कुल पहले दिन जैसा ही लग रहा था। आप देख सकते हैं कितनी सुंदर यहाँ पर रंगोली बनी हुई है, जो कि देखने में अच्छी लग रही है। और ये इलेक्ट्रॉनिक दिए हैं जो पानी से जलते हैं। क्या आपको मालूम था? ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ यहाँ पर सेल्फी पॉइंट भी बना था। आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने पिक्चर क्लिक कराई, मैंने भी क्लिक कराई है पिक्चर। वो उसको देखने के लिए आपको मैं इंस्टा पे मुझे फॉलो करना पड़ेगा। इसी के साथ जब मैं आगे बढ़ता हूँ तो आप देख सकते हैं लाइटिंग के साथ साथ यहाँ पर मुझे पता चला कि एक सिंगर भी आए हुए हैं जो लाइव परफॉर्म कर रहे हैं। मुझे उनका नाम नहीं मालूम, अगर आपको मालूम है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और आप भी क्या इस मेले में थे, मुझे ये भी ज़रूर बताइएगा, क्योंकि और दिल्ली से कौन-कौन से लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, मुझे अपना एड्रेस और अपना नाम मुझे ज़रूर बताइएगा। मेले में अगर कुछ खाने की चीज़ें ना हो तो मतलब मेला बेकार है, लेकिन इस मेले में आपको देश के अलग-अलग हिस्से से आई हुई चीज़ें आपको खाने को मिलती अगर आप गए होते तो। मैं तो गया था, मैंने तो बहुत एंजॉय किया। बात करूँ यहाँ के स्टॉल की तो यहाँ पे आपको दौलत की चाट यानी कि मक्खन और भेलपूरी, यहाँ पर राजस्थानी फूड आपको मिल जाता, सिंधी फूड भी आपको यहाँ पे मिलता है। इसी के साथ लाइव परफॉर्मेंस चल रही थी तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सिंगर लाइव परफॉर्म कर रहे हैं और कितना सारा क्राउड यहाँ पे है और हर एज के लोग यहाँ पर खड़े हैं और इन्जॉय कर रहे हैं। मुझे भी यहाँ पर आकर बहुत अच्छा लगा, मैंने बहुत इन्जॉय किया। और इसी के साथ साथ मैं आपको ये बता दूँ कि यहाँ पर आने के लिए सबसे नज़दीकी मेट्रो स्टेशन था वो है राजीव चौक। राजीव चौक से आप बहुत ही कम समय में यहाँ पहुँच सकते हैं। आप चाहें तो ऑटो भी ले सकते हैं, आप वॉकिंग डिस्टेंस है, आप आराम से पैदल चलकर आ सकते हैं। आप देख सकते हैं कि सिंगर म्यूज़िक के साथ-साथ सिंगिंग भी कर रहे हैं और कितना अच्छा लग रहा है, ये मैं आपको सिर्फ बता सकता हूँ, क्योंकि अगर आप यहाँ आए होते तो शायद आप वो फील कर पाते। यहाँ पर आपको बहुत सारी भीड़ दिखाई दे रही होगी और सभी बहुत इंजॉय कर रहे थे, मैं भी इंजॉय कर रहा था। यहाँ पर मेला काफ़ी बड़ा था तो देखने में थोड़ा समय लगता है, इसीलिए मैंने ज़्यादा परफॉर्मेंस इनकी नहीं देखी, बट जितनी भी देखी मुझे बहुत पसंद आई। बस मुझे एक चीज़ का यहाँ पे अफसोस है कि मुझे इनका नाम नहीं मालूम ये कौन से सिंगर हैं। अगर आपको मालूम है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ साथ आप डेकोरेशन देख सकते हैं कितनी सुंदर यहाँ पर है। यहाँ पर खाने के कई सारे स्टॉल लगे हुए थे, कुछ पहले लगे हुए थे, कुछ बीच में, कुछ आगे भी लगे हुए थे। इसी के साथ साथ देख सकते हैं लोगों ने शॉपिंग की हुई है। मैंने यहाँ पर पानी पूरी ट्राई की थी, मुझे बहुत अच्छी नहीं लगी।
इसी के साथ मैं जब आगे बढ़ा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर डेकोरेशन इतनी ज़्यादा है, दूर दूर तक फैली हुई है कि अगर आप यहाँ अपने फैमिली के साथ, बच्चों के साथ या अपने फ्रेंड्स के साथ आते तो आप बहुत इंजॉय कर सकते थे। भेलपूरी मैंने ट्राई की थी, मुझे अच्छी लगी थी, इससे भी बेटर हो सकती थी टेस्ट में, क्योंकि मैंने भेलपूरी कई जगह और भी ट्राई की है। इसी के साथ जब मैं आगे बढ़ता हूँ तो यहाँ पर आ, सेल्फी पॉइंट था और आप यहाँ पर पिक्चर भी क्लिक करा सकते थे। तो मैंने यहाँ पर अपनी पिक्चर क्लिक कराई थी। आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे लोग अपने फ्रेंड के साथ आए हुए हैं और पिक्चर क्लिक करा रहे हैं। तो मैं सोचा मैं क्यों पीछे हटूं, तो मैंने भी दिवाली सेल्फी पॉइंट पे खड़े होकर मैंने सेल्फी भी ली और एक पिक्चर भी क्लिक कराई। आप देख सकते हैं कितना बड़ा यहाँ पर डेकोरेशन हो रहा है और यहाँ पर आप भी आते तो आप भी पिक्चर क्लिक करा सकते थे। इसी के साथ यहाँ पर आगे जब बढ़ते हैं तो आपको और भी बहुत सारे स्टॉल दिख जाते हैं, जो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि मेले में किन किस तरीके के स्टॉल लगे होते हैं, आप जानते हैं। लेकिन यहाँ की कुछ बातें मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर बच्चों के लिए झूले भी लगे थे, जो कि सबसे यूनिक थे, क्योंकि बच्चों को सबसे ज़्यादा झूले पसंद आते हैं, तो झूले यहाँ पर लगे हुए थे। पूरा मेला मैंने एक्सप्लोर किया था, मुझे बहुत अच्छा लग रहा था और ये लास्ट डे था और मैं इसको मिस नहीं करना चाहता था, इसीलिए मैं टाइम निकाल कर इस जगह पे गया था। आपको भी मेला जाना पसंद है या नहीं, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और ये मेला मुझे काफ़ी अच्छा लगा। इस, इसी के साथ साथ और भी बहुत सारे मेले लगे हुए थे दिल्ली में सेम टाइम पे, लेकिन मुझे इस प्लेस पे जाना था क्योंकि ये दिल्ली टूरिज़्म की तरफ से था और यहाँ पर काफ़ी अच्छी व्यवस्था थी, पानी के लिए भी अच्छी व्यवस्था थी और डेकोरेशन भी काफ़ी अच्छी थी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए। मिलते हैं एक नए वीडियो।